आज तक मैंने आपको कई crime केसों के बारे में बताया है, लेकिन आज मैं आपको एक नहीं, बल्कि तीन ऐसे disturbing केसों के बारे में बताने वाला हूँ, जो आज भी लोगों के बीच में चर्चा का विषय बने हुए हैं। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपको बता दूँ, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं Mysterious File का एक बहुत ही धमाकेदार episode. The ice box murders 1965 में Charles रोजर्स अपने बुज़ुर्ग माता पिता फ्रेड रोजर्स और एडविना रोजर्स के साथ अमेरिका के टेक्सास के ह्यूस्टन में रहा करता था। Charles भले ही अपने बुज़ुर्ग माता पिता के साथ रहा करता था, लेकिन ये ज़्यादातर अपने घर से गायब रहा करता था। इसके पड़ोसियों ने बताया कि ये आमतौर पर सुबह होने से पहले ही घर से निकल जाता और शाम को अंधेरा होने के बाद घर पे आता। और इसी बीच 23 जून 1965 की शाम को ह्यूस्टन के दो पुलिस ऑफिसर कैप्टन ब्लॉक और बाटा अपने ऑफ़िस में बैठकर काम कर रहे थे। तभी उसी वक्त पुलिस को एक कॉल आती है। ये कॉल एडविना के भतीजे मार्विन ने की थी और जब कैप्टन ब्लॉक ने कॉल उठाया तो उसने कहा कि जनाब, कई दिनों से मेरी आंटी एडविना रोजर का कोई अता पता नहीं है। मैं पिछले कई दिनों से उन्हें कॉल लगा रहा हूँ, लेकिन वो कॉल नहीं उठा रही। तो थोड़ा आप जाकर चेक कर लीजिए कि क्या मामला है। इसके बाद मार्विन पुलिस के कहने पर अपनी आंटी एडविना रोजर्स का एड्रेस देता है और फिर पुलिस ऑफिसर कैप्टन ब्लॉक और बाटा एडविना के घर पे पहुँचते हैं। और जब इन दोनों ने घर पे पहुंचकर दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से कोई जवाब नहीं मिला। इसके बाद ब्लॉक घर के पीछे वाले दरवाजे पर जाता है, जहाँ वो देखता है कि दरवाजे पर फूलों का एक गमला रखा है, जिसे देखकर उसे थोड़ा अजीब लगता है। और इसके बाद ये लोग दरवाजे को तोड़कर घर के अंदर जाते हैं और अंदर पहुंचकर ये लोग फ्रेड और एडविना को आवाज़ लगाते हैं, जिस पर इन्हें कोई जवाब नहीं मिलता, क्योंकि घर में सिर्फ़ और सिर्फ़ सन्नाटा था। और जब ये लोग घर के अंदर पहुँचे तो इन्हें वहाँ कुछ ठीक नहीं लगा, क्योंकि घर के अंदर से कुछ अजीब सी गंध आ रही थी। इसके बाद इन लोगों ने घर की तलाशी ली और तलाशी लेते लेते ये लोग किचन में पहुँचे, जहाँ हर जगह सामान फैला हुआ था और अब ये अजीब सी बदबू और ज़्यादा आने लगी थी। और इसके बाद कैप्टन ब्लॉक फ्रिज को खोलते हैं और जब ये लोग फ्रिज में रखे मांस के टुकड़ों को देखते हैं तो उसे देखकर ये लोग चौंक जाते हैं। दरअसल फ्रिज में इंसानी मांस के टुकड़े रखे थे, जिन्हें बड़े ही अच्छे तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखा गया था। शुरू में इन दोनों पुलिस वालों ने सोचा कि शायद ये सुअर के मांस के टुकड़े हैं, जिस पर ये लोग फ्रिज का दरवाज़ा बंद करने लगे। लेकिन तभी इनकी नज़र फ्रिज में रखे सब्ज़ी के डिब्बे पर गई, जो शीशे का बना हुआ था।
जिसमें सब दिखाई दे रहा था, जहाँ इन्होंने देखा कि सब्ज़ी के डिब्बे के अंदर दो इंसानी कटे हुए सर रखे हैं। ये देखकर ये लोग एकदम पीछे हट गए और जब इन्होंने फ्रिज के अंदर ध्यान से देखा तो वे इंसानी मांस के टुकड़े थे, जिन्हें काट कर फ्रिज में जमा दिया गया और वहीं फ्रिज में एक कोने में इंसानी आँखें पड़ी थीं और सब्ज़ी के डिब्बे में दो इंसानी कटे हुए सर पड़े थे, जो किसी बुज़ुर्ग व्यक्ति के थे। और जब घर की जाँच की गई तो पता चला कि ये दोनों कटे हुए सर फ्रेड रोजर्स और एडविना रोजर्स के हैं, जिनके टुकड़े करके फ्रिज में जमा दिया गया, बल्कि इनकी आंतों को टॉयलेट में फ्लैश कर दिया गया और इनकी बॉडी के बाकी के अवशेष कभी नहीं मिले। और जब पुलिस ने फ्रेड और एडविना के बेटे Charles के कमरे में देखा तो Charles रोजर्स वहाँ नहीं था, लेकिन उसके कमरे के दरवाजे पर खून लगा हुआ था। और इसके बाद फ्रेड रोजर्स और एडविना रोजर्स की बॉडी के पार्ट्स को ऑटोप्सी के लिए ले जाया गया। तब ऑटोप्सी से पता चला कि फ्रेड को हथौड़े से पीट पीट कर मारा गया था और उसकी आँखें निकाल ली गई थीं, जबकि एडविना को बेरहमी से पीटा गया और इसके बाद में उसे गोली मार दी गई। पुलिस ने कहा कि फ्रेड और एडविना रोजर्स को 20 जून को मारा गया था और उनकी बॉडी के टुकड़े बाथरूम में किए गए। घर के अंदर थोड़े से खून के निशान पाए गए क्योंकि कत्ल के बाद उन्हें पूरी तरह से साफ़ कर दिया गया था। और वहीं आगे पुलिस ने कहा कि Charles के बेडरूम के दरवाजे पर खून के कई निशान मिले हैं और वहीं पे खून से सना हुआ एक आरा भी मिला है, लेकिन वहाँ Charles रोजर्स का कोई अता पता नहीं चला। और इसके बाद Charles रोजर्स को हर जगह ढूंढा गया, लेकिन उसका कोई पता नहीं चला। इस case ने उस वक्त पूरे अमेरिका को हिलाकर रख दिया था। तो वहीं 1975 में Charles रोजर्स को मृत घोषित कर दिया गया ताकि उसकी प्रॉपर्टी की जाँच की जा सके। और अक्टूबर 2003 में इस case की mystery पर एक किताब लिखी गई, जिसका नाम the ice box murder रखा गया, जिसमें Charles रोजर्स को इस case में सस्पेक्ट बनाया गया। और इन सब के बाद भी आज भी ये case अनसुलझा है। किसी को नहीं पता कि Charles रोजर्स कहाँ गया, क्या उसने अपने माता पिता का खून किया था, और ये आज भी एक रहस्य बना हुआ है। Dorothy Jane Scott murder case. 1980 की शुरुआत में Dorothy Jane scott नाम की एक 32 साल की महिला जो कैलिफ़ोर्निया में अपनी आंटी के घर पे अपने चार साल के बच्चे के साथ रहा करती थी, जो अपने इकलौते बेटे के साथ काफ़ी खुश थी। लेकिन एक दिन अचानक उसे एक अनजान व्यक्ति के द्वारा कॉल आनी शुरू हो गई, जो स्कॉट के साथ फ़ोन पे अपने प्यार का इजहार करता और जबरन रोमांटिक बातें करने की कोशिश करता। और जब स्कॉट उसकी इन सब बातों को इग्नोर करती तो वो उसे धमकी देता और कहता कि जब मैं तुम्हें अकेला पाऊँगा तो मैं तुम्हें टुकड़ों में काट दूँगा ताकि कोई तुम्हें कभी ढूंढ ना पाए। और ये ऐसी पहली कॉल नहीं थी और इसके बाद भी स्कॉट को ऐसी कई कॉलें हर दिन आने लगी, लेकिन स्कॉट इन सब बातों को ज़्यादा सीरियस नहीं ले रही थी। और इन सब के बीच उस अनजान कॉल ने एक दिन स्कॉट को ये क्लियर किया कि वो उस पर हर दिन हर वक्त नज़र रख रहा है कि तुम कहाँ जाती हो, किससे मिलती हो और पूरे दिन क्या करती हो, उसे सब पता है। और एक रात उसने स्कॉट को इस बात का यकीन दिलाने के लिए उसने स्कॉट को कॉल किया और उससे कहा कि तुम जरा अपने घर से बाहर देखो, तुम्हारे लिए कुछ है। और जब उसने बाहर देखा तो उसकी कार पर एक मुरझाया हुआ गुलाब रखा था। और ये सब देखकर स्कॉट एक पल के लिए दंग रह गई। और इसके बाद स्कॉट और उसकी फैमिली को इन सबसे परेशानी होने लगी। और इस बीच स्कॉट ने एक दिन अपने परिवार और अपने दोस्तों से कहा कि उसे फोन पे धमकी देने वाले व्यक्ति की आवाज़ उसे कुछ जानी पहचानी लगती है, लेकिन वो ये सब नहीं बता सकी कि वो कौन था, क्योंकि इसके बाद अब उसे ये सब जानने का मौका नहीं मिलने वाला था। दरअसल 28 मई 1980 की वो रात जब स्कॉट ने अपने बेटे को अपने माता-पिता के पास छोड़ दिया ताकि वो एक स्टाफ मीटिंग के लिए जा सके, जहां वो काम करती थी और जहां उसने देखा कि उसके साथ काम करने वाले एक व्यक्ति की तबीयत ठीक नहीं है, जिस पर उस व्यक्ति ने स्कॉट से उसे अस्पताल ले जाने के लिए कहा और इसके बाद स्कॉट उसे अस्पताल ले जाने के लिए मान गई। और फिर इन दोनों के साथ अस्पताल हेड नाम का एक व्यक्ति भी गया और फिर रास्ते में स्कॉट अपने बेटे को देखने के लिए थोड़ी देर के लिए अपने माता-पिता के घर चली गई, जहां पे उसने अपने काले रंग के दुपट्टे को लाल रंग से बदला। और इसके बाद ये तीनों अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टर ने बताया कि उसे काली मकड़ी ने काटा है। इसके बाद उसका इलाज किया गया और इलाज के बाद स्कॉट अपनी कार को लेने के लिए अस्पताल की पार्किंग में चली गई, जबकि वे दोनों एग्जिट गेट पर उसका इंतजार कर रहे थे। ये आखिरी बार था जब स्कॉट को जिंदा देखा गया और इसके बाद जब स्कॉट काफी टाइम तक नहीं लौटी तो ये दोनों उसे देखने के लिए पार्किंग में चले गए, लेकिन तभी इन्होंने स्कॉट की कार को तेजी से भागते हुए देखा। गाड़ी की हेडलाइट की रोशनी उनकी आंखों पर इतनी तेज पड़ी जिस कारण ये लोग ये नहीं देख पाए कि गाड़ी कौन ड्राइव कर रहा था। ये सब देखकर शुरू में इन दोनों को लगा कि शायद स्कॉट के बेटे की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए वो जल्दी में चली गई होगी, लेकिन स्कॉट कभी अपने बेटे के पास घर पे नहीं लौटी। इसके बाद तकरीबन दो घंटे तक स्कॉट की कोई खबर नहीं मिलने पर उन दोनों ने स्कॉट के माता-पिता को कॉल किया और उन्हें स्कॉट के लापता होने की जानकारी दी और इसके बाद पुलिस को इस घटना के बारे में बताया गया। और फिर अगली सुबह तकरीबन साढ़े चार बजे स्कॉट की कार अस्पताल से लगभग दस मील की दूरी पर एक गली में मिली, गाड़ी में आग लगा दी गई थी, लेकिन अंदर कोई नहीं था और स्कॉट भी आसपास कहीं पे नहीं मिली। और फिर इस घटना के लगभग एक हफ़्ते बाद स्कॉट की माँ को एक कॉल आई, जिसने कहा कि क्या तुम स्कॉट को जानती हो? जिस पर उसकी माँ ने कहा कि हाँ, वो मर चुकी है। और तब उस अनजान व्यक्ति ने कहा, मैंने उसे पकड़ लिया है, वो मुझे मिल गई है। और ये कहते ही कॉल काट दिया। और इसके बाद पुलिस इसे किडनैपिंग के रूप में देखने लगी और पुलिस ने स्कॉट के माता पिता से भी कह दिया कि अभी आप मीडिया में कुछ ना कहें। स्कॉट के माता पिता को मिलने वाली ये कॉल पहली नहीं थी और ना ही आखिरी। पुलिस ने कॉल को पकड़ने के लिए एक रिकॉर्डर भी लगाया, लेकिन वो उसे कभी पकड़ नहीं पाई क्योंकि ये कॉल लंबे समय तक नहीं होती थी। और फिर एक दिन स्कॉट के माता पिता ने अपनी बेटी की कहानी को अखबार में छापने के लिए कहा। ये कहानी 12 जून 1980 को चली और उसी दिन पेपर के एडिटर को एक अनजान व्यक्ति का कॉल आया, जिसने खुद को स्कॉट का कातिल बताते हुए कहा, वो मेरा प्यार थी, मैंने उसे दूसरे आदमी के साथ धोखा देते हुए पकड़ा, उसने किसी और के होने से इनकार किया और फिर मैंने उसे मार डाला। कॉल करने वाले व्यक्ति की बातों को अखबार की कहानी में कभी शामिल नहीं किया गया। स्कॉट के साथ के लोगों का कहना था कि स्कॉट का कभी किसी के साथ कोई रिलेशन नहीं था और इन सब के बीच स्कॉट के माता पिता को ये अनजान कॉलें आती रहीं, जो कभी कहता कि स्कॉट मर चुकी है तो कभी कहता कि वो ज़िंदा है। और इन सब बातों के बीच स्कॉट अभी भी गायब थी। और फिर स्कॉट के गायब होने के चार साल बाद 6 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को इस case में एक नया ब्रेक आया, जब एक कंस्ट्रक्शन वर्कर को एक रोड के पास में जली हुई कई हड्डियाँ मिली जो स्कॉट की थी और इन हड्डियों के पास में कुत्तों की भी कई जली हुई हड्डियाँ पाई गईं, जिस पर पुलिस ने अनुमान लगाया कि ये हड्डियाँ यहाँ लगभग दो साल से पड़ी हैं, क्योंकि उन्नीस सौ बयासी के टाइम इस जगह पर आग लगी थी। पुलिस को वहाँ एक अंगूठी और घड़ी मिली, जिससे स्कॉट की मां ने अपनी बेटी की पहचान की। स्कॉट की हड्डियों की पहचान स्कॉट के डेंटल रिपोर्ट से की गई। हालाँकि स्कॉट के परिवार को आ रही ये अजीब कॉल उन्नीस सौ चौरासी के अप्रैल में बंद हो गई, लेकिन अगस्त में स्कॉट के अवशेष मिलने के बाद ये कॉल एक बार फिर आई, जिस पर उस अनजान व्यक्ति ने कहा कि क्या स्कॉट घर पे आ गई है। लेकिन इन सब के बाद भी इस case का रहस्य आज तक नहीं सुलझा। इस case में कभी किसी को दोषी नहीं ठहराया गया और न ही कभी इस mystery कॉल का पता चला। The ice ball killer. Charles Albright नाम का एक आदमी जो एक पढ़ा लिखा व्यक्ति था, जो आगे चलकर सत्तावन साल की एज में दी आइस बॉल killer नाम से जाना जाने लगा, जिसका हर जगह लोगों के बीच एक आतंक सा बन गया था। इस killer का पहला शिकार 33 साल की मैरी नाम की एक महिला थी, जिसका 13 दिसंबर 1990 को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया, जिसकी बॉडी नग्न अवस्था में मिली। और जब बॉडी का पोस्टमार्टम कराया गया तो उसमें एक चौंकाने वाली बात सामने आई। दरअसल मैरी को गोली मारने के बाद उसकी आँखों को उनके सॉकेट से बाहर निकाल दिया गया था। शुरू में इस मामले को मीडिया से दूर रखा गया और बाद में ये केस ठंडा पड़ गया। लेकिन अगले साल फिर से 10 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को एक महिला की लाश मिली, जिसका नाम सुसान पीटरसन था, जो 27 साल की थी और इसे भी उसी भयानक तरीके से मारा गया था और इसकी भी आँखें निकाल दी गई थीं। इसके बाद ये मामला सबके सामने आया और मीडिया ने इसे the Dallas ripper नाम दिया, क्योंकि ये दलास टेक्सास का एक अमेरिकी सीरियल killer बन चुका था। इसके बाद भले ही पुलिस ने हर जगह पुलिस की गश्त बढ़ा दी जहां पे ये घटनाएं हो रही थीं, लेकिन इन सब के बाद भी पुलिस को 18 मार्च को एक और महिला की लाश मिली। इसका नाम शर्ली विलियम्स था और इसको भी मारकर इसकी आंखें निकाल दी गई थीं। लेकिन इस बार पिछले दो कत्लों से कुछ अलग था। सरली के चेहरे पर चोट के निशान थे, उसकी नाक टूटी हुई थी, जैसे कि उसके मुंह पर मुक्का मारा गया हो, और साथ ही पिछले कत्लों की तरह आंखें उतनी एक्यूरेसी से नहीं निकाली गई थीं। इसका चेहरा कटा हुआ था और एक एक्स एक्टो चाकू की नोक इसकी आंख के सॉकेट में मिली और वहीं बॉडी में मिली गोलियों की तुलना मैरी को मारने में की गई गोलियों से की गई, जिससे ये पता चला कि दोनों को मारने में एक ही हथियार का यूज किया गया है। उस रात बारिश हो रही थी, इसलिए सरली ने एक पीले रंग का रेन कोट पहन रखा था और उसे आखिरी बार एक गाड़ी में बैठते हुए देखा गया। बाहर जाने से पहले उसने अपनी बेटी को बताया था कि वो जल्दी घर वापस आएगी, लेकिन वो और इन तीनों महिलाओं में से कोई भी कभी अपने घर वापस नहीं लौटा। सबूत के नाम पर कुछ नहीं मिला। हालांकि सरली की बॉडी पर एक गोरे व्यक्ति के प्यूबिक हेयर बाल पाए गए थे और बताया गया कि मारी गई ये तीनों महिलाएं प्रोस्टिट्यूट थीं। और इसके बाद 22 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को सरली के कत्ल के बाद एक विटनेस ने आगे आकर Albright के बारे में बताया, जिसके बाद इसे घर से अरेस्ट कर लिया गया। दरअसल Charles Albright का जन्म 1933 में हुआ था, जिसे उसके माता-पिता ने अडॉप्ट किया था। Albright की अडॉप्टेड मदर एक टीचर थी, जिस कारण उसने 15 साल की एज में हाई स्कूल कर लिया। लेकिन इसके बाद भी Albright चोरी करने, जानवरों को मारने और दूसरों पर हमला करते हुए बड़ा हुआ, जिसे लोग सबको परेशान करने वाले लड़के के रूप में जानते थे, जो टैक्सीडर्मिस्ट और सर्जन बनने का सपना देखता था। 16 साल की एज में Albright पहली बार जेल गया, क्योंकि उसे कई बंदूकों और चोरी के पैसों के साथ पकड़ा गया था। जेल से बाहर आने के बाद उसने एक कॉलेज में एडमिशन लिया, जहां उसने सर्जन बनने के इरादे से बॉडी स्ट्रक्चर की पढ़ाई की और कॉलेज में रहते हुए उसने एक बार अपनी एक्स गर्लफ्रेंड की तस्वीर से उसकी आँखों को निकालकर उन्हें कैंपस में चारों ओर चिपका दिया, जहाँ उसने कुछ टाइम तक पढ़ाई की जब तक कि उसे चोरी करते हुए पकड़ा नहीं गया। इसके बाद उसे कॉलेज से निकाल दिया गया, लेकिन Albright की हरकतें यहीं पे खत्म नहीं हुई, क्योंकि इसके बाद उसने फर्जी डॉक्यूमेंट बनाए और उसने कहा कि उसने डिग्री हासिल कर ली है और इसके बाद उसने अपनी कॉलेज की गर्लफ्रेंड से शादी कर ली, जिससे उसे एक बेटी हुई। लेकिन उसने चोरी करना और फर्जी चेक बनाना जारी रखा। इसके बाद उसने नकली डिग्री के इस्तेमाल से एक हाई स्कूल टीचर के रूप में काम किया, लेकिन इसके बाद वो पकड़ा गया और उसे प्रोबेशन में रखा गया। इस बीच 1965 में वो और उसकी पत्नी अलग हो गए और 1974 में उनका तलाक हो गया। इसके बाद उसे एक हार्डवेयर स्टोर से सैकड़ों डॉलर और सामान चुराते हुए पकड़ा गया और इसके बाद उसे दो साल की सजा सुनाई गई, लेकिन वो समय से पहले ही बाहर निकल आया और बाहर आने के बाद उसने लोगों से दोस्ती करना शुरू किया और अपने पड़ोसियों का विश्वास हासिल किया और 1981 में कुछ दोस्तों से मिलने के दौरान उसने उनकी 14 साल की बेटी का यौन उत्पीड़न किया और इसके बाद उस पर मुकदमा चलाया गया और दोषी होने के बावजूद उसे केवल प्रोबेशन प्राप्त हुई और कुछ टाइम बाद उसने प्रोस्टिट्यूट में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया और उन्हें देखने लगा और इसके बाद इन तीनों प्रोस्टिट्यूट महिलाओं के कत्ल सामने आए, जिन्हें मारकर उनकी आँखें निकाल ली थीं। और इसके बाद कई प्रोस्टिट्यूट महिलाओं ने Albright का नाम लिया, जो अक्सर उनके साथ मारपीट करता और उन्हें मारने की कोशिश करता। और इसके बाद पुलिस ने एक तलाशी वारंट जारी किया, फिर उसके घर की तलाशी ली गई, जहाँ पुलिस को एक्स एक्टो चाकू, ग्रे एनाटॉमी की एक कॉपी और सीरियल killer की एक दर्जन से ज़्यादा किताबें मिली। हालाँकि कत्ल में शामिल हथियार और निकाली गई आँखें कभी नहीं मिली, लेकिन उसके ट्रक में मिले बालों ने उसे इस कत्ल से जोड़ दिया। Albright को 23 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को अरेस्ट किया गया और उस पर कत्ल के तीन आरोप लगाए गए और फिर नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में Albright का ट्रायल शुरू हुआ, जहाँ सबूत की कमी के कारण मैरी और सुसान की हत्या का आरोप खारिज कर दिया गया। हालाँकि उसे शर्ली विलियम्स के कत्ल का दोषी पाया गया, क्योंकि उसकी बॉडी पे मिले Albright के प्यूबिक हेयर मैच हुए थे और इसके बाद उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई और अगस्त 2020 में मेडिकल फैसिलिटी में उसकी मौत हो गई। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.